Hi friends, welcome to my YouTube channel EXAMLINE. दोस्तों, आज हम लोग जो डिस्कशन करने जा रहे हैं ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जिस टॉपिक का नाम है lcm and hcf। ठीक है, इसी टॉपिक के अंदर में सारी की सारी कॉम्पिटिटिव लेवल एग्जाम को सिलेक्ट करके आपका साथ में लेकर आए हूँ। आप देख रहे हैं हमारा EXAMLINE यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, यदि आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत सब्सक्राइब कीजिए और पास में बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए, ताकि जो भी वीडियो हम लोग अपलोड करेंगे सारी की सारी नोटिफिकेशन आपका पास में चला जाएगा। ठीक है, चलिए हम लोग शुरू करेंगे क्वेश्चन से। एक नंबर का क्वेश्चन हमारे पास क्या है, देखिए देखिए एक नंबर का क्वेश्चन दे रखा है चौबीस छत्तीस चालीस का lcm क्या है। ठीक है, चौबीस छत्तीस चालीस का lcm क्या है। ठीक है, देखिए पहले शुरू से लेकर एंड तक पूरा ध्यान से देखिए, ये अच्छा क्वेश्चन है जो कि देखिए R R C, R R C Hajipur, R R C Jaipur, T C, T C, T C and C C Jaipur, ऐसे करके ये जो दे रखा है ये सारी की सारी एग्जाम में पहले पूछा जा चुकी हैं। ठीक है, आप लोग पूरी ध्यान से देखिए, चौबीस छत्तीस चालीस का lcm क्या है। lcm लघुत्तम समावर्तक, ठीक है, यानी सबसे बड़ी सी बड़ी, सबसे छोटी सी छोटी संख्या जो कि ये सारी की सारी एक साथ डिविजिबल कर सकते हैं। ठीक है, हम इसको कैसे करेंगे, ऐसे करके लिखेंगे, उसका बाद दो से शुरू करेंगे, जो जो संख्या हम लोग लिखेंगे जो कि ये सारी की सारी तीनों संख्या से पूरी की पूरी डिविजिबल होना चाहिए। पहले हम लोग दो से शुरू करेंगे, दो से काटेंगे तो ये बारह में जाएगा और ये अठारह में जाएगा, ये बीस से, से जाएगा। ऐसे करके हम लोग देखेंगे, फिर से दो काटेंगे, दो छः छः जाएगा और दो नाइन जाएगा, दो और दो दस जाएगा। उसका बाद दो में काटेंगे, दो में तीन जाएगा और ये नौ जैसे कि नौ रह जाएगा क्योंकि ये दो से नहीं कटेगा। उसका बाद पाँच में जाएगा, क्योंकि क्योंकि मैं ये दो लिख रहा हूँ, ये दोनों से दोनों संख्या से एक ही कट जाएगा तो अच्छा होगा और एक से नहीं कटेगा तो चलेगा। ठीक है, फिर हम लोग दो से स्टार्ट करेंगे, दो से तीन कट जाएगा, तीन नहीं कटेगा और नौ नहीं कटेगा और पाँच नहीं कटेगा। दो के आगे क्या है, तीन। हम लोग तीन जैसे लिखेंगे, तीन में एक बार जाएगा और तीन में तीन बार जाएगा, ये पाँच की पाँच जैसे कि जैसे रह जाएगा। उसका बाद हमारे पास दो संख्या है, ये दो संख्या कहीं से भी नहीं कटेगा तो ये दो से ये दो संख्या ही हम लोग लिख लेंगे। तो हम लोग lcm जैसे कि हम लोग करेंगे तो हम क्या करेंगे, ये सारी की सारी हम लोग गुणा कर देंगे। क्या होगा हमारा, दो गुणे दो गुणे दो गुणे तीन गुणे तीन गुणे पाँच। देखेंगे इसको जैसे गुणा करेंगे, दो दूने चार, चार दूने आठ, आठ पंचे चालीस, उसका बाद तीन तिया नौ, यानी नौ चौ छत्तीस, तीन सौ साठ। ऑप्शन नंबर सी होगा हमारा सही आंसर। ठीक है, उसके बाद देखेंगे दूसरा क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन भी इसी तरह का दे रखा है, सत्ताईस तिरसठ यानी बहत्तर, उसको हम लोग भी कर सकते हैं। ध्यान से देखिए, सत्ताईस तिरसठ बहत्तर, हम इसको दो से शुरू नहीं करेंगे, सिर्फ इतना ही बड़ा संख्या देखेंगे, पहले ये सारी की सारी कटना चाहिए। ठीक है, हमारे पास क्या है, नौ हम लोग जैसे कि लेंगे, नौ तिया सत्ताईस, नौ सत्ते तिरसठ, नौ अष्टे बहत्तर। उसके बाद देखेंगे ये, ये जो संख्या नीचे देख रखा है तीन सात आठ है, ये कहीं से भी नहीं कटेगा। ठीक है, यानी दो सौ दो जैसे कि हम लोग लेंगे तो ये सिर्फ आठ से कट जाएगा, ये दोनों से नहीं कटेंगे, सिर्फ हमारा दो, दो संख्या कट जाएगा तो हम लोग ले सकते हैं। इसको हम लोग देखिए ये कहीं से भी नहीं कटेगा तो पूरी की पूरी इसको हम लोग गुणा कर देंगे, नौ गुणे तीन गुणे सात गुणे आठ। हमारे पास कितना है, नौ गुणे तीन गुणे सात गुणे आठ हम लोग जैसे करेंगे तो हमारे पास पंद्रह सौ बारह हमारा निकल कर आएगा, पंद्रह सौ बारह। देखिए ऑप्शन नंबर क्या है, ऑप्शन नंबर ए होगा हमारा सही आंसर। ठीक है, उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन तीन two point seven zero point zero nine. इसी क्वेश्चन को, इसी टाइप के क्वेश्चन को हम लोग कैसे करेंगे पूरे ध्यान से देखिए, सही तरीके से लिखिए। सही तरीके से लिखने से पहले हम ये पॉइंट को हटाना है, पॉइंट को हट, हम लोग सिर्फ गुणा करेंगे, दस गुणा कर देंगे सबसे। ठीक है, एक ही हम गुणा कर देंगे। गुणा करने से, गुणा करने के बाद हमारे पास क्या आएगा, तीन गुणे दस तीस, और ये जो जीरो हट जाएगा, दस गुणा करेंगे तो हमारे पास सत्ताईस, ये जीरो, ये जीरो हट जाएगा तो हमारे पास नौ आ जाएगा। ये तीस सत्ताईस नौ होगा हमारा। ये तीनों संख्या का हम लोग lcm निकालेंगे। तो हम पहले किसको लेंगे, तीन को लेंगे, तीन में दस बार जाएगा, नौ बार जाएगा, तीन बार, एक बार जाएगा। जैसे कि फिर तीन में लेंगे, ये दस को दस ही सही रह जाएगा, तीन तीन नौ, तीन एकम एक। उसके बाद देखेंगे ये दस और तीन से कहीं से भी नहीं कटेगा, एक, एक दूसरे से एक ही संख्या में नहीं कटेगा, क्योंकि ये तीन है ये दस है, आप लोग देख के भी जान सकते हैं। ठीक है, हमारे पास ये तीनों हो गया तो हम इसको गुणा कर देंगे, तीन गुणे तीन गुणे दस गुणे तीन। तो हमारे पास क्या है, तीन तिया नौ तिया सत्ताईस गुणे दस, हमारे पास क्या है, देखिए हम इसको पहले गुणा कर रहे हैं दस से, इसको हम लोग क्या करेंगे, दस से डिवाइड कर देंगे। जैसे कि दस से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास निकल कर आएगा सत्ताईस, ऑप्शन नंबर डी होगा हमारा सही आंसर। ठीक है, चलिए हम लोग नेक्स्ट देखें। नेक्स्ट हमारा तिरसठ बहत्तर और एक सौ अस्सी का महत्तम समावर्तक। महत्तम का मतलब क्या है, H C F, H C F, ये हो गया था हमारा lcm, ये हो गया हमारा HCF। ये R R B T C C C दो हज़ार पाँच में ये पूछा गया क्वेश्चन है। ठीक है, तो हम इसको कैसे करेंगे, तिरसठ बहत्तर एक सौ अस्सी, एक ही संख्या चुनेंगे जो पूरी की पूरी ये तीनों में भाग जाएगा। सब देखेंगे नौ सत्ते तिरसठी, नौ अष्टम बासठी, नौ बीस एक सौ अस्सी। उसका बाद देखेंगे दो से जाएगा तो ये सारी की सारी कटना चाहिए, क्यों भाग जाने पर ये हो गया था। उसके बाद देखेंगे ये जो एच सी एफ हम लोग निकाल रहे हैं, एच सी एफ देखिए H C F, H C F को निकालने के लिए हम लोग नौ में जैसे भाग देंगे ये सारी की सारी कट जाएगा एक ही बार। उसका बाद कौन सा संख्या है जो ये सारी की सारी कटेगा, ये तो नहीं कटेगा, सिर्फ नौ ही हमारा आंसर होगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी होगा चार नंबर क्वेश्चन का आंसर। उसका बाद देखेंगे दो सौ चार, ग्यारह सौ नब्बे और चौदह सौ पैंतालीस का मौसम क्या है। ठीक है, सिर्फ दो सौ चार, ग्यारह सौ नब्बे और एच सी एफ, ठीक है, इसको एच सी एफ हम लोग निकालेंगे। एक ही संख्या में आप लोग इसको निकालने से पहले और एक ट्रिक मैं बता दे रहा हूँ जो ऑप्शन में दे रहा है। ठीक है, पहले आप लोग ऑप्शन को लिख लीजिए, ऑप्शन में जो पूरी की पूरी कट जाएगा इसको हम लोग सही करके चले जाइए। तो मैं मेरे खिलाफ से ये स्पीडी होना चाहिए, क्योंकि पहले आप लोग इसको कर दीजिए। दो सौ चार, ग्यारह सौ नब्बे और चौदह सौ पैंतालीस को कैसे हम लोग डिवाइड करेंगे, आप भी करके मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। ठीक है, चलिए हम लोग देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है एक सौ इकसठ, एक सौ इकसठ एंड दो सौ तिरपन का एच सी एफ क्या है। एच सी एफ एक सौ इकसठ एंड दो सौ तिरपन। पहले और एक ट्रिक मैं बता दे रहा हूँ, जो छोटी सी छोटी संख्या को सिर्फ इससे भाग देना चाहिए। एक सौ इकसठ हमारे पास दो सौ तिरपन, ठीक है, तो एक ही बार जाएगा। उसका बाद देखेंगे हम इसको माइनस करेंगे, तीन में से एक या दो और पंद्रह, पंद्रह में इकसठ जाएगा, पंद्रह में छः जाएगा तो नौ होगा हमारा, हमारा होगा नौ। उसका बाद ये इधर से आएगा एक सौ इकसठ, सिर्फ फिर से भाग देंगे तो हमारे पास क्या आएगा, एक ही फुनी, फिर एक ही आएगा। उसके बाद देखेंगे ग्यारह से दो गया तो नौ होगा और सोलह इधर से गए ये पंद्रह हुए, पंद्रह में गया नौ। उसका बाद ये इधर से आएगा, फिर, फिर हम लोग भाग देंगे, एक ही बार जाएगा सिक्स नाइन। उसके बाद हम लोग घटाएंगे, बारह से नौ गया तो नौ तीन होगा। उसके बाद ये इधर से क्या है आठ, आठ में जाएगा तेईस होगा। उसका बाद सिक्स नाइन, ये सिक्स नाइन को हम लोग जैसे जोड़ेंगे तो हमारे पास कितना जाएगा, तीन बार जाएगा, सिक्सटी नाइन हो गया हमारा जीरो। यानी इससे हम लोग इकसठ से बयानबे से उनहत्तर से और तेईस से सिर्फ हम लोग लास्ट को देखेंगे, ये होगा हमारा एच सी एफ।
ठीक है, ये होगा हमारा एचसीएफ। आप लोग इसको करके देख सकते हैं। ऐसे करके हम लोग एचसीएफ निकालना चाहिए। lcm को कैसे निकालना चाहिए मैं कह चुका हूँ पहले, अभी जो मैं बता रहा हूँ ये एचसीएफ कैसे निकालना चाहिए। सही तरीके से हम लोग देखेंगे सात नंबर का क्वेश्चन, सॉरी ये जो हमारा तेईस है, ऑप्शन नंबर बी होगा हमारा आंसर। ठीक है, सात नंबर का क्वेश्चन देखिए, दो सौ सत्तर तथा चार सौ पाँच का लसप मसप का अनुपात ज्ञात कीजिए। ये अच्छा क्वेश्चन, दो सौ सत्तर। ठीक है, पहले हम लोग एचसीएफ निकालेंगे। देखिए इधर लिख दो एचसीएफ, इधर से लिख दीजिए lcm, lcm. ठीक है, एचसीएफ और lcm ये दोनों को एक ही संख्या में हमने निकालेंगे। पहले हम लोग ऐसे निकलने से पहले हम लोग क्या जानते हैं, सबसे छोटी संख्या से इसको भाग देंगे। हमारे पास छोटी संख्या क्या है दो सौ सत्तर, उसका बाद हमारा पास बड़ी संख्या क्या है चार सौ पाँच। हम ऐसे करेंगे तो हमारे पास क्या जाएगा, एक ही बार जाएगा दो सौ सत्तर आएगा। तो हम इसको क्या करेंगे, घटाएंगे, पाँच से पाँच आएगा और इधर से जीरो से सात नहीं जाएगा तो हम इसको ऐसे घटाएंगे, दस से सात जाएगा तीन या एक, एक सौ पैंतीस। उसका बाद ये जो आएगा उधर से दो सौ सत्तर, फिर से हम लोग काटेंगे दो बार में, दो बार में जाएगा ये दो सौ सत्तर। ठीक है, यानी एक सौ पैंतीस में जैसे कि हम लोग काटेंगे तो हमारे पास दो सौ सत्तर आ जाएगा। तो मैं कह चुकी हूँ पहले ऐसे ऐसे ये दो संख्या में कौन सा एचसीएफ होगा जो सौ बार लास्ट होगा, तो एचसीएफ हमारे पास क्या आएगा एक तीन पाँच। तो उसका बाद देखेंगे lcm निकालेंगे, lcm क्या होगा दो सौ सत्तर और चार सौ पाँच को हम लोग lcm निकालेंगे। सिर्फ दो से स्टार्ट करेंगे या सबसे बड़ी सी संख्या, बड़ी सी बड़ी संख्या जो दोनों में डायरेक्ट डिवाइड होगा उससे भी हम लोग स्टार्ट कर सकते हैं। ठीक है, हमारे पास बड़ी सी बड़ी संख्या क्या है एक सौ पैंतीस, एक सौ पैंतीस गुणे दो सौ सत्तर और एक सौ तीन, एक सौ पैंतीस से हम क्या करेंगे, एक सौ पैंतीस से में दो गुणेंगे तो हमारे पास दो सौ सत्तर, एक सौ पैंतीस से तीन गुणेंगे तो चार सौ पाँच। ये सबसे बड़ी सी बड़ी संख्या है एचसीएफ। एचसीएफ पे हम लोग क्या करेंगे, ये सारी की सारी हम लोग गुणा कर देंगे, एक सौ पैंतीस गुणे दो गुणे तीन, ये होगा आठ सौ दस होगा हमारा lcm और एचसीएफ हुआ एक सौ पैंतीस। उसके बाद ये जो कह रहा है लसप एंड मसप का अनुपात क्या है, हमारे पास लसप क्या है, लसप हमारा पास एक सौ सॉरी आठ सौ दस बटे एक सौ पैंतीस, तो हमारे पास क्या है ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, यानी सिक्स बटे एक, ये छः से जाएगा और नीचे एक ही है, सिक्स बटे एक्स, यानी सिक्स अनुपात एक्स होगा हमारा आंसर। उसके बाद आठ नंबर क्वेश्चन देखिए, six zero eight five double four six three eight eight seven eight three तथा चार four two five four seven six का मसब क्रमशः क्या होगा। ये जो दे रखा है ये दोनों संख्या को काउंट करके दे रखा है, ये संख्या, ये संख्या और ये संख्या, ये दोनों का हम लोग क्या करेंगे, तो क्या एच सी एफ, अच्छे से देखिए एच सी एफ, ठीक है, ये दो का एच सी एफ, ये दो का एच सी एफ, ये दो का एच सी एफ, ये तीनों एच सी एफ हमारा ऑप्शन नंबर ए में आएगा, ठीक है। आप इसको करके डिस्क्रिप्शन के मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। उसके बाद देखिए नौ नंबर का क्वेश्चन अच्छा खासा क्वेश्चन है जो कि फ्रैक्शन में दे रखा है। ऐसे क्वेश्चन को हम लोग कैसे करेंगे lcm ज्ञात करने के लिए, ठीक है। हमारे पास क्या है टू बटे थ्री, आठ बटे पंद्रह और दस बटे इक्कीस जैसे है, तो हम किसको lcm याद करेंगे। ये दे रखा है lcm ज्ञात करने के लिए, lcm ज्ञात करने के लिए हम इसको पहले जानिए, जैसे कि हमारे पास ऊपर में और न्यूमरेटर और डिनोमीटर में, ठीक है, जैसे कि lcm कह रहा है तो सिर्फ ऊपर में हम लोग लिखेंगे lcm और नीचे देखिए एचसीएफ। जैसे कि हमारे पास lcm निकालना है, यदि आप लोग कहते हैं एचसीएफ निकालना तो पहले एचसीएफ हम निकालेंगे, उसका बाद lcm निकालेंगे। ये दोनों फार्मूला को आप लोग ध्यान से देखिए। lcm lcm यदि आपको ज्ञात करने के लिए कह रहा है तो सिर्फ पहले ऊपर में, ऊपर ऊपर का मतलब क्या है, दो आठ दस का lcm निकालना है, उसका बाद नीचे जो है lcm निकाल दीजिए, ठीक है। lcm बटे lcm होगा, ये होगा lcm. तो हम इसको कैसे करेंगे, ये जो ऊपर में जितने संख्या है दो आठ दस, इसका lcm दो में एक बार, चार बार, पाँच बार, पाँच चौ बीस दूने चालीस, ठीक है, ये होगा हमारा क्या lcm. उसका बाद नीचे जो आ रहा है इसका एल, इसका एचसीएफ हम निकालना चाहिए। एचसीएफ क्या है तीन पंद्रह इक्कीस, lcm क्या, सॉरी एचसीएफ क्या है तीन एकम तीन, तीन पचास पंद्रह, तीन नौ सत्ताईस, यानी ये कहीं से भी नहीं कटेगा तो ये हो गया हमारा कैंसल, ये हो गया हमारा तीन, नीचे तीन, ऑप्शन नंबर डी होगा हमारा सही आंसर, ठीक है। चलिए हम लोग चलेंगे नेक्स्ट की ओर। नेक्स्ट देखेंगे सही क्वेश्चन, दस नंबर का क्वेश्चन देखिए कर दीजिए इसको, दो बटे पाँच, सिक्स बटे पच्चीस, आठ बटे पैंतीस, क्या कह रहा है lcm, सिर्फ ऊपर का हम लोग lcm और नीचे का एचसीएफ, ठीक है। lcm क्या है दो सिक्स एट का lcm है एट, आप लोग देख सकते हैं दो के दो, दो तिया सिक्स, दो चौ आठ, हम इसको lcm निकालेंगे चार तिया बारह दूने चौबीस, ये होगा हमारा lcm बट्टे हम क्या कर रहे हैं एचसीएफ निकालना, एचसीएफ हमारा होगा पाँच, यानी चौबीस बटे पाँच, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। ऐसे करके ग्यारह नंबर नौ बटे दस एंड बारह बटे पच्चीस एंड अठारह बटे पैंतीस एंड इक्कीस बटे चालीस, इसका क्या मसप निकालना है, ठीक है। मसप का मतलब H C F, H C F निकालने के कह रहे हैं तो ऊपर से हम लोग नीचे हमारा है lcm निकालना चाहिए, ठीक है। हम देखिए नाइन बटे दस, बारह बटे पच्चीस, अठारह बटे पैंतीस और इक्कीस बटे चालीस, यही संख्या दे रखा है। पूछा जा रहा है H C F. H C F निकालने से पहले हम पहले एच सी एफ निकालेंगे। एच सी एफ की बात हो रही तो पहले एच सी एफ, उसका बाद lcm, ठीक है। एच सी एफ क्या होगा हमारा, नौ, बारह, अठारह, इक्कीस, ऐसी संख्या हम लोग चूज कीजिए जो कि पूरी की पूरी तरह से डिविजिबल होना चाहिए। हम तीन को मानेंगे, तीन तिया नौ, तीन चौ बारह, तीन सौ अठारह, तीन सत्ता इक्कीस। उसका बाद हमारे पास कोई संख्या नहीं है जो कि ये सारी की सारी कट जाएगा, तो पहले हमारा तीन हो गया एच सी एफ, तो हम पहले तीन लिखेंगे। नीचे हम क्या कहते हैं, lcm निकालना चाहिए। ये होगा, ये हमारा फार्मूला बेस पर, ठीक है। एच सी एफ जैसे ऐसे फ्रैक्शन मोड में जैसे कि एच सी एफ पूछा जा रहा है पहले एच सी एफ उसके बाद lcm. यदि आपको lcm पूछा जा रहा है पहले lcm उसके बाद एच सी एफ। जो पूछा जा रहा है पहले उसके ऊपर में जो है दे रखा है जो संख्या को सारी की सारी हम ऐसे कि हम निकाल दीजिए, उसका बाद नीचे दे रहा है उसका उल्टा निकाल दीजिए, ठीक है। एच सी एफ कहते हैं तो lcm निकालना और lcm कहना है तो lcm निकालना, ठीक है। और दस, पच्चीस, पैंतीस, चालीस का lcm क्या है, ए सॉरी एच सी, हाँ lcm क्या है, दस, पच्चीस, पैंतीस, चालीस, ठीक है। दस, पच्चीस, पैंतीस, चालीस, इसका lcm क्या है, सिर्फ हम लोग देखेंगे पाँच से कटेंगे, पाँच दो दस, पाँच पंचे पच्चीस, पाँच सत्ता पैंतीस, पाँच अष्टे चालीस। उसका बाद दो से जाएगा, दो एकम दो, पाँच सात चार। उसका बाद देखें ये सारी की सारी हम लोग गुणा कर दीजिए, सात चौ अट्ठाईस, अट्ठाईस पंचे क्या है, अट्ठाईस, एक सौ चालीस, एक सौ चालीस गुणे दस हमारा क्या है, चौदह सौ। ये होगा हमारा lcm. पहले हमारा एच सी एफ तीस, तीन और lcm चौबीस, चौदह सौ, तो हमारे पास क्या है, तीन बटे चौदह सौ। ऑप्शन नंबर क्या है, सी, ठीक है। ऐसे करके बारह नंबर आप इसको कर रहे मेरे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। नेक्स्ट देखेंगे।